इंस्टिटीट ऑफ रूरड डवलब्मेंट एंड पंचायत राज़की वैकंसी के बारे में जो कि हैदरावाद की है पर उसके बात करने से पहले फ्रेंड मेरा आपसे नवे दन है आपने मेरे चैनल लनी टैम को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल लनी टैम आप उसको लाइक कर सकते हैं प्लीज और इस वीडियो का एंड तक देए रिक्वेस्ट है मेरी आपसे ट्रेंड स्टार्ट करते हैं इसमें आपकी सारी डिटेल को मैं बताने पूरी कोसेश करूँए जो आपके प्रॉलम रहती है वो पांसो दस स्टेट प्रोग्राम कर्ड दस है जिसके आप दे सकते हैं यहाँ पर पच्पन एयार से लेकर 55 एयर से रहेगी ऐज रहेगी तीस से 55 रहेगी क्योंगी है इसकी एज को क्वालिफिकेशन की बात करें पोस्ट ग्रेजवेट इन एकनोमिक अग रूरल डेपलमेंट, रूरल मेनेजमेंट, पॉलिटिकल साइंस, सोसल साइंस, सोसलोजी, सोसल वर्क कडेपलमेंट, स्टेडी, एन्ड सेमिलर डिसिप्लिन रहेगा, तरम ऑन पीजी डिग्री में भी आपको रिलेक्स केेस मिले हैं, इंजिनियर ग्रेजुएट होंगे तो फैम एनी रिकुनाइज उनिवस्टी सो सकता है मिनिमम एकडमिक आप स्टेंडर होना चाहिए साथ परसंट मार्क निस सेकेंडरी ठीक है क्लास टेंट और एक्क्वेलेंट 50 परसंट मार्क होंगे हाइयर सेकेंडरी और यहां पर एक्क् सेयर सेल लेगी 25 तीस रखे ही गई है इनकी एज लिमिट ठीक है एज क्वालिक बात कर लेते हैं पोस्ट ग्रेजुएट इन एक्क्नॉमिक्स रूरल डबलमेंट रूरल मेनेजिमेंट पॉलिटिकल साइंस और सोसोलोजी सोसल वरकर डेबलमेंट स्टडी सिम्लर डेसिप्ल डेसिब्लिन रहेंगे जो कि आपके ग्रेजुएट में और से आपने ऊपर पोस्ट ग्रेजुएट कर रहा है तो आसमें आप पचार प्रसंट रहना चाहिए क्लस्टर लेबर रिसोर्स परसंट की रहेंगे डाइसो वेकंशी जिन बार साढ़े बार्यार रहेंगी ठीक है आप नॉट एक्सीट 40 आपकी होना चाहिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप जे सकते हैं यहाँ पर एकुनार्ज उनिवर्स्टी से होना चाहिए और एस ए की वेबसाइट पर जाकर एपलाई कर सकते हैं जो की दस अगस्ट तक है इसके लिए आवीदन देर पाईए ठीक है अब इसकी ऑफिशल वेबसाट पर चलते हैं किस तरी किस हम आवीदन देंगे हो सब आपको मैं बताता हूँ आपकी हम उसकी नेसलर इंसिट्यूट आप र है अपको सब कि बता चुका हूँ यहाप आप चारें तो टेल में दे रखा है अब इसको बढ़ सकते हैं ठीक है आप देख सकते हैं धो psychologists की ड्मांड रखी गई है आपकी सेल यहां पर बता रहा है और अच्छे से जान करें आप इसको पढ़ सकते हैं ठीक है बहतर रहेगा आप इसे पढ़ लेजिए आप पूरा देखते हैं तो अगर आप सपोर्ट करें तो मैं आप सपोर्ट करें तो अगर आप सपोर्ट करें तो यहां पर इस वाले पर क्लिक करता हूँ तो यहां पर आप देखें कि उस ट्रेक्शन आ रहे हैं तो आप इसको में पढ़ लीजिएगा आप पुरी टिटिल देर की है यहां पर पौरम की लिंग की यहां पर आपको सब चीज बता रहा है इसको पढ़ लेना अच्छा रहता है ठीक है हमाई को प्रॉलम नहीं होती ह यहां पार रहा है एक सर्विसमन है या नहीं विजिकल चैलेंड है या नहीं मैनर्टी में आते हैं नहीं तो यह सब करना है अगर आप इन समय से आते हैं तो यस करती है तो उनकी कैटेगरी खुल जाती है ठीक है तो उनके हसाब से आप यहां पर दे सकते हैं तो यहां पर देख लीजी मैं No कर देता हूं से अपके सब्सक्राइब करना है यहाँ पर देनी आपको इमेल आईडी देनी है जो कि आपके मोवाइल पाया होगा तो आपको वो टाइप करना है ठीक है मैं टाइप करता हूँ जब तक तो कुछ इस तरीके से आपके इंटरफेस आएगा लॉग इन करने के बाद यहां पर आपको पिताजी का नाम इंटर ओ प्लेस ओ वर्थ जेंडर बताना है ठीक है नेशनल्टी बतानी है यहां पर आपको इंटर आपको एड्रेस करना है पर्मनेंट एड्रेस यहां पर आप दे सकते हैं आपके से स्टेट से वो बताना है जिस्टिक बताना है फिर इसका फिन कोड बताना है अगर करस्प आप दे सकते हैं तो यह चीज डिटेल जो कि मैंने आपको बताया किस तरीके से आपको अप्लोड करना है यह इंटरफेस मैंने समझाया तो आई हो आप यह सब आसानी से कर पाएंगे इसके बाद में कोई दिफिकल्टी होती है तो प्लीज मुझे आप कमेंट करिए कि आप मैं इसको पर नेक्स्ट वीडियो बना दूना तो प्रेंट्स आयूब आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज मेरे चैनलन रने टायम को सब्सक्राइब करें साथी मेरे फेस्बुक पेज सरकाई आपको भी लाइकल थैंक यू